Hello student, this is Ram from Studytech Academy. आज हम आपको पाठ सात पापा खो गए इसके आपको प्रश्न उत्तर कराएँगे एनसीईआरटी बुक से। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक, नाटक में आपको सबसे बुद्धिमान पात्र कौन लगा और क्यों? इसका उत्तर इस तरह से देना है आपको। नाटक में सबसे बुद्धिमान पात्र कौवा है और वो इस वजह से है क्योंकि अंततः कौवे ने ही लड़की के पापा को ढूँढने का उपाय बताया। लास्ट तक कौवे ने ही लड़की के पापा को ढूँढने का उपाय बताया था और उसी की योजना के कारण लेटर बॉक्स संदेश लिख पाता है और इसीलिए नाटक में सबसे बुद्धिमान पात्र कौवा है। इसका उत्तर इस तरह से देना है आपको। अब आती है नेक्स्ट प्रश्न पे। प्रश्न दो, पेड़ और खंबे में दोस्ती कैसे हुई? इसका उत्तर इस तरह से लिखें, पेड़ और खंबा पास पास खड़े होते हैं। एक दिन जब जोरों की आंधी आती है तब खंबा पेड़ के ऊपर गिरने से खुद को रोक नहीं पाता और खंबा जो है वो पेड़ के ऊपर गिर जाता है। जोर जोर की जब आंधी आती है उस वक्त पेड़ खंबे को संभाल लेता है और उसी वक्त जो पेड़ है वो खंबे को संभाल लेता है और स्वयं जख्मी हो जाता है और उसको चोट लग जाती है, जख्मी हो जाते हैं। इसी कारण खंबे का गरूर भी खत्म हो जाता है और जो खंबे का गरूर है वो जो घमंड करता है खंबा, वो भी ख़त्म हो जाता है और अंततः दोनों में दोस्ती हो जाती है और लास्ट में उनकी दोस्ती हो जाती है। इस तरह से आप उत्तर लिखेंगे। अब आते हैं प्रश्न तीन, लेटर बॉक्स को सभी लाल ताऊ कहकर क्यों पुकारते थे? अब इसका उत्तर आप इस तरह से लिखें, लेटर बॉक्स को सभी लाल ताऊ इसलिए कहकर पुकारते थे क्योंकि लेटर बॉक्स ऊपर से नीचे तक लाल रंग का था, वह बड़ों की तरह बातें भी करता था। लेटर बॉक्स तो रेड कलर का होता है, लाल रंग का होता है और वह बड़ों की तरह बातें भी करता था। तो बड़ों की तरह बातें करना यानी ताऊ जो होते हैं वो हमारे बड़े ही होते हैं, तो उनकी तरह वह बातें भी करता था। तो इसी कारण लेटर बॉक्स को सभी लाल ताऊ कहकर पुकारा करते थे। तो इसका उत्तर इस तरह से लिखें। अब प्रश्न चार, लाल ताऊ किस प्रकार बाकी पात्रों से भिन्न है? अब इसको भी आप किस तरह इस तरह से लिखना है कि लाल ताऊ जो है वो दूसरे पात्रों से भिन्न इसलिए है क्योंकि पूरे नाटक में केवल एक ही ऐसा पात्र है जिसे पढ़ना लिखना आता है और उसे दोहे, भजन भी गाना आता है और इसी कारण लाल ताऊ बाकी सब पात्रों से भिन्न है। इस तरह से आपको उत्तर देना है। अब आते हैं प्रश्न पाँच, नाटक में बच्चों को बचाने वाले पात्रों में एक ही सजीव पात्र है, उसकी मज़ेदार बातें आपको बतानी है। तो इसका उत्तर आप इस तरह से लिखेंगे। अब ताऊ एक जगह बैठ, ताऊ एक जगह बैठे रहकर यह कैसे जान सके, सकोगे? उसके लिए तो मेरी तरह रोज चारों दिशाओं में गश्त लगानी पड़ेगी, तब जान पाओगे ये सब। तो आप एक बात ये लिख सकते हैं। उसके बाद आप ये भी लिख सकते हैं, लड़कियों के नींद से जग जाने तथा कौन बोल रहा है पूछने पर कहना मैंने नहीं की, तो ये भी लिख सकते हैं। वह दुष्ट है कौन, पहले उसे नज़र तो आने दीजिए, ये भी लिख सकते हैं। उसके बाद आप ये लिखें, सुबह जब हो जाए तो पेड़ राजा, सुबह जब हो जाए तो पेड़ राजा, आप अपनी घनी छाया घनी छाया इस पर किए रहें, वह आराम से देर तक सोई रहेगी। तो इस तरह से आप ये मज़ेदार बातें जो हैं, चार बातें हैं, इसे आप लिखेंगे तो आपको मैम जो है आपकी वो अच्छे नंबर देंगी। अब आते हैं प्रश्न छः पे, क्या वजह थी कि सभी पात्र मिलकर भी लड़की को उसके घर तक घर नहीं पहुंचा पा रहे थे? तो इसका उत्तर इस तरह से है, सभी पात्र मिलकर भी लड़की को उसके घर तक नहीं पहुंचा पा रहे थे क्योंकि लड़की इतनी छोटी थी। अब अब कोई छोटी लड़की होती है, बहुत छोटी लड़की थी, इतनी छोटी थी कि और इतनी भोली भी थी कि उसे अपने घर का पता, उसको अपने घर का एड्रेस, गली का नाम, सड़क का नाम, घर का नंबर तो याद नहीं था, और यहाँ तक कि अपने पापा का नाम तक भी मालूम नहीं था। तो अब कोई ऐसा आ, कोई लड़की होगी जो बहुत छोटी, जो इन अपने घर का नाम पता, अपने पापा का नाम, नंबर घर का, गली का नाम अगर नहीं याद रहता तो उसको उसके घर तक पहुंचाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी अवस्था में लड़की को उसके घर पहुंचाना संभव नहीं था। तो इस तरह से आप इसे लिख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, आज हमने छः प्रश्न कर लिए हैं, आगे भी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखें। समझ आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें और इसके अलावा जो चैप्टर्स हैं उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं सभी chapters. Bye students and have a good day.